नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो में क्लास टेंथ का मैथ का exercise 14.1 का क्वेश्चन नंबर एक के हल करके बताऊंगा और क्वेश्चन नंबर एक में माध्य निकालना है, ठीक है ना। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बिल्कुल आसान तरीके से आपको समझाऊंगा ताकि दोबारा कोई समझने की ज़रूरत ना पड़े। तो देखिए क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा अपने पर्यावरण संचेतना अभियान के अंतर्गत एक सर्वेक्षण किया गया है जिसमें उन्होंने एक मोहल्ले को 20 घरों में लगे हुए पौधों से संबंधित निम्नलिखित निम्नलिखित आंकड़े एकत्रित किए। प्रति घर माध्य पौधों की संख्या ज्ञात करना। आपको सबसे पहले क्या करना है, एग्जाम में ना इतना बड़ा बात नहीं रहता, आपको सीधे ये वर्ग अंतराल रहेगा और बारंबारता दिया रहता है और माध्य निकालना रहेगा, ठीक है ना। तो आप ये समझिए, इस चार्ट को समझ जाइए, उसके बाद क्या निकालना है ये समझिए। तो क्या निकालना है, माध्य निकालना है। तो माध्य बहुत सारे विधि से निकाल सकते हैं और क्लास टेंथ में आप तीन विधि से माध्य निकाल सकते हैं इस तरह का वर्ग का। पहला है प्रत्यक्ष विधि, दूसरा है कल्पित माध्य विधि और तीसरा है पद विचलन विधि, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इस क्वेश्चन को प्रत्यक्ष विधि से हल करके बताऊंगा, जो काफ़ी आसान विधि है। तो चलिए हम इस सवाल को हल करते हैं। तो देखिए प्रत्यक्ष विधि से आपको क्या करना है, इस तरह से आपको चार वर्ग बना लेना है। पहले में पौधों की संख्या जो था सवाल में, और दूसरा है घरों की संख्या और वर्गों वर्ग चिन्ह और एफ आई गुने एक्स आई यानी बारंबारता, एफ आई यानी बारंबारता और एक्स आई यानी वर्ग चिन्ह। और याद रखिएगा इस जगह यानी पौधों की संख्या में आपको अलग अलग रह सकता है, कुछ भी रहेगा। पौधों की संख्या जिसको आप चाहे तो वर्ग अंतराल भी लिख सकते हैं और घरों की संख्या को चाहे तो आप बारंबारता भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो यह सवाल में आपको यह दोनों दिया रहता है, जैसे जीरो से टू है, टू से फोर है, फोर से सिक्स है, फोर से एट है, फोर से सिक्स है, सिक्स से एट है, एट से टेन है, यानी चौदह तक है। कितने तक है, चौदह तक है, ठीक। उसके बाद क्या करना है, जो घरों की संख्या यानी बारंबारता है वो भी दिया गया है, एक है, दो है, एक है, पाँच है, छः है, दो है, तीन है। अब वर्ग चिन्ह निकालना है तो वर्ग चिन्ह आप आसानी से निकाल सकते हैं। जो पौधों की संख्या यानी जो वर्ग अंतराल है, ठीक है ना, उसको क्या करेंगे, उच्च सीमा और निम्न सीमा के जोड़कर आधा कर देंगे। जैसे जीरो और दो के जोड़ेंगे तो दो, और दो के आधा कितना होगा, एक होगा। कितना होगा, एक होगा। तो यहाँ एक दे दिए। अब दो और चार को जोड़ेंगे छः, छः के आधा कितना होगा, तीन। आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए इसमें कितने का अंतर है, सब में दो का अंतर है। तो पहला दो और जीरो के जोड़ेंगे तो दो आएगा और दो के आधा एक आएगा। अब एक में दो बढ़ाते जाइए, एक में दो जोड़ेंगे तीन, तीन में दो जोड़ेंगे पाँच, पाँच में दो जोड़ेंगे सात, सात में दो जोड़ेंगे नौ, नौ में दो जोड़ेंगे ग्यारह, ग्यारह में दो जोड़ेंगे तेरह। इस तरह से आप बना सकते हैं, ठीक है ना। बस एगो जैसे चेक कर लीजिए, दस में आठ जोड़ेंगे अठारह, अठारह क्या था नौ, समझे ना। तो पहले एक पता हो जाएगा, उसके बाद जितना के अंतर रहेगा उतना बढ़ाते जाइएगा। जैसे मैं एक में दो बढ़ाया तो तीन आया, तीन में दो बढ़ाया तो पाँच, पाँच में दो जोड़े तो सात, इस तरह से आगे बढ़ाते गए हैं। अब एफ आई गुने एक्स आई क्या है, तो एफ आई क्या है, एफ आई यानी बारंबारता और एक्स आई क्या है, वर्ग चिन्ह है। तो ये दोनों को गुना करके इस लंग लिख देना है। जैसे एक में एक से गुना करेंगे तो एक आएगा, और दो में तीन से गुना करेंगे तो छः आएगा, एक में पाँच से गुना करेंगे तो पाँच आएगा, पाँच में सात से गुना करेंगे तो पैंतीस आएगा, छः में नौ से गुना करेंगे तो चौवन आएगा, और दो में ग्यारह से गुना करेंगे तो ग्यारह दूना कितना आएगा, बाईस, और तेरह में तीन से गुना करेंगे तो कितना आएगा, उनचालीस। यानी एफ आई गुने एक्स आई का मतलब होता है घरों यानी बारंबारता गुने वर्ग चिन्ह। तो दोनों को साथ गुना करके सामने सामने लिख दिए है, एक में एक से एक, दो में तीन छः, एक में पाँच से पाँच और सात में पाँच से पैंतीस, छः में नौ से चौवन, दो में ग्यारह से बाईस और तीन में तेरह से उनचालीस, ठीक है ना, इतना आया। अब क्या करना है आप ध्यान रखिए। अब आपको एफ आई और एक्स आई को यानी एफ गुने एक्स आई को जोड़कर लिखना है, ठीक है। और दूसरा में आपको क्या करना है कि जो बारंबारता है उसके जोड़ के लिखना है, एफ आई गुने एक्स आई को जोड़ के लिखना है और बारंबारता यानी घरों की संख्या है उसके जोड़ के लिखना है। तो कैसे लिखेंगे चलिए बताते, पहले एक नीचे बॉक्स और बना लीजिए। तो इस सबको जोड़ लीजिए और जो सबके जोड़ने के बाद जो आएगा ना, इस तरह से एक बॉक्स बना लीजिएगा और सबके जोड़ने के बाद लिखिएगा सिग्मा, इसको सिग्मा बोलते हैं इस तरह से, सिग्मा एफ आई और एक्स आई, ठीक है। तो इसको सबको जोड़िएगा तो कितना आएगा, देखिए सबको जोड़िएगा ना तो एक सौ बासठ आएगा। तो एक सौ बासठ आप यहाँ लिख दीजिए, एक सौ बासठ, ठीक है। और बारंबारता के जोड़िएगा तो सिग्मा, सिग्मा एफ आई, इसको सबको जोड़िएगा जैसे एक दो तीन चार पाँच चार नौ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह सत्रह तीन बीस, कितना आया, बीस आया, ठीक है ना। तो इतना आपको लिख लेना है। जो बारंबारता रहेगा उसको जोड़ना है और वर्ग चिन्ह गुणे बारंबारता कीजिएगा उसको जोड़ना है और एक के जोड़ के sigma F I X I लिखिएगा और एक के जोड़ के सिग्मा एफ आई लिखिएगा, ठीक है ना। और यह किस विधि से है, प्रत्यक्ष विधि से है, ठीक है।
उसके बाद क्या करना है आपको, अब माध्य निकालना है। इतना तो आपको बनाना है चार्ट, अब माध्य निकालना है। तो माध्य बराबर ये फार्मूला लिखिए, सिग्मा एफ आई एक्स आई बटे सिग्मा एफ आई। अब देखिए sigma F I X I कितना है, तो एक सौ बासठ है, और सिग्मा एफ कितना है, बीस है। अब बीस से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, बीस अट्ठे एक सौ साठ, और दशमलव में देंगे बीस से कम बीस, यानी आठ दशमलव एक। कितना आया, आठ दशमलव एक। तो आपको पता है कि इसमें पौधों की संख्या निकालना था, तो पौधों की संख्या प्रत्येक पंक्ति में यानी पौधों की संख्या, तो इसका आंसर कितना हुआ, आठ दशमलव एक हुआ। इसी तरह से आप आसानी से बना सकते हैं, ठीक है ना, किसी भी सवाल को आप बना सकते हैं। तो प्लीज़ आपको ये समझ में आया होगा कि किस तरह से बनाना है। तो लिख देंगे इतना पौधे, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।